Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। आज के सेशन के अंदर हम Nmap, Wireshark और Metasploitable 2 को install करना सीखने वाले हैं। So without making any delay let's continue. तो उसके लिए सबसे पहले हम चले जाते हैं अपने क्रोम ब्राउजर के ऊपर और फिर हम यहाँ पर सबसे पहले Nmap को install करना सीखने वाले हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपली हम टाइप कर देंगे Nmap और उसके बाद डाउनलोड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं download the free Nmap security scanner for Linux और मैक ओएस। तो इस पर आप क्लिक कर देंगे और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप विंडोज़ यूजर हैं तो आप विंडोज़ से install कर सकते हैं, अगर आप मैक ओएस यूज करते हैं तो आप मैक ओएस का वर्जन install कर सकते हैं, अगर आप लिनक्स यूज करते हैं तो लिनक्स का वर्जन install कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपली डाउनलोड पर क्लिक करते हैं और फिर हम विंडोज़ पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Nmap seven point nine four setup dot E X E। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है इसलिए मैं इसको कट कर देता हूँ और फिर अब हम मूव करते हैं अपने फोल्डर के अंदर जहाँ पर हमने डाउनलोड कर रखा है। सो गाइस, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने Nmap seven point nine four setup dot E X E download कर रखा है। तो मैंने इसको पहले से install कर रखा है। तो सबसे पहले इसको हम अनइंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपली टाइप करता हूँ अनइंस्टॉल। उसके बाद मैं कंट्रोल पैनल पर चला जाता हूँ और फिर यहाँ से आपको आ जाना है प्रोग्राम्स एंड फीचर्स के अंदर। तो इसको हम क्लिक करते हैं और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सारे जितने भी ऐप्स हमने डाउनलोड कर रखे हैं वो सब यहाँ पर शो हो रही हैं। तो अभी हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Nmap, npcap और Wireshark install कर रखे हैं। तो सबसे पहले हम इनको क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं, अनइंस्टॉल कर देते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और फिर अनइंस्टॉल पर क्लिक करूँगा, येस पर क्लिक करके इसको अनइंस्टॉल कर दूंगा। सो गाइस, ये अनइंस्टॉल हो चुका है और अब हम Wireshark को भी अनइंस्टॉल कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और फिर अनइंस्टॉल पर क्लिक करके इसको येस करके अनइंस्टॉल कर दूंगा। यहाँ पर आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके अनइंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। सो गाइस, ये भी अनइंस्टॉल हो चुका है और इसको अब हम कट कर देते हैं और फिर हम आ जाते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने Nmap ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। तो इस पर हम डबल क्लिक करेंगे और फिर येस पर क्लिक करेंगे और फिर I agree करेंगे, नेक्स्ट पर करेंगे और इसका डेस्टिनेशन फोल्डर आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो इसको मैं सिंपली अपने दूसरे फोल्डर के अंदर रखूँगा और मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और फिर इसको हम install कर देते हैं। सो गाइस, ये install होना स्टार्ट हो चुका है।
तो यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है। तो इसको आप अपने अनुसार यहाँ पर रख सकते हैं। अगर आपको मेनू फोल्डर के अंदर चाहिए या फिर डेस्कटॉप आइकन चाहिए तो उस पर क्लिक करके आप इसको ऐड कर सकते हैं। तो मुझे दोनों जगह पर चाहिए, इसलिए मैंने दोनों पर टिक लगाकर इसको नेक्स्ट कर दिया और उसके बाद हम यहाँ पर फिनिश कर देते हैं और फिर हम इसको मिनिमाइज करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Nmap हमारा आ चुका है। इसी तरह से अब हम Wireshark को भी इंस्टॉल करना सीखने वाले हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली अपने क्रोम ब्राउजर पर जाएंगे और फिर यहाँ पर न्यू टैब ओपन करके यहाँ पर हम सिंपली टाइप करते हैं Wireshark डाउनलोड। उसके बाद हम इसको एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड Wireshark का लिंक आ चुका है। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है और उसके बाद अगर आप विंडोज 64 बिट का वर्जन यूज करते हैं तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर अगर आप मैक ओएस यूज करते हैं तो आप यहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम सिंपली विंडोज x64 installer को डाउनलोड करने वाले हैं, तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैं इसको कट कर रहा हूँ। और फिर अब हम मूव करते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Wireshark को ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। तो इस पर हम डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेते हैं। पर मैं यस पर क्लिक करूंगा और फिर नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा और फिर नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा, फिर नेक्स्ट के बाद फिर नेक्स्ट और फिर नेक्स्ट। और यहाँ पर आप अपने अनुसार जो भी इसका डेस्टिनेशन फोल्डर है उसको ऐड कर सकते हैं। और फिर नेक्स्ट, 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 और ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। और फिर हम यहाँ पर नेक्स्ट क्लिक करके इसको कंप्लीट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप इसको फिनिश पर क्लिक करके इसका इंस्टॉलेशन कंप्लीट कर सकते हैं। और अब चेक कर लेते हैं हमारा Wireshark इंस्टॉल हुआ है या फिर नहीं। तो यहाँ पर हम सिंपली सर्च बार में जाकर टाइप करते हैं Wireshark. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा Wireshark इंस्टॉल हो चुका है। तो इसको मैं सबसे पहले ऐड कर देता हूँ अपने डेस्कटॉप के ऊपर। के लिए मैं सिंपली इसको क्लिक करके यहाँ से मूव कर देता हूँ। तो ये हमारा Wireshark भी आ चुका है। और अब हम जानने वाले हैं कि कैसे आप Metasploitable 2 को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने लैपटॉप के अंदर। इसके लिए हम सिंपली अपने ब्राउजर पर चले जाते हैं और यहाँ पर हम न्यू टैब ओपन करते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं Metasploit 2 डाउनलोड और फिर इसको हम यहाँ पर जो सोर्स फोर्ज डॉट नेट है वहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में ही आ जाएगा आपके पास डाउनलोड लेटेस्ट वर्जन। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और यह आपको 5 सेकंड्स के अंदर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैं इसको कट कर रहा हूँ। और अब हम मूव करते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Metasploitable Linux 2.0 जिप को डाउनलोड कर रखा है। तो इसको आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करके मोर ऑप्शन में जाने के बाद एक्सट्रैक्ट हेयर करके यहाँ पर आपको इस फोल्डर को एक्सट्रैक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली अपने वर्चुअल मशीन को ओपन करना है। तो मैं ओरेकल वर्चुअल बॉक्स को ओपन करता हूँ और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Metasploitable 2 को ऑलरेडी install कर रखा है। तो आपको यहाँ पर install करने के लिए सिंपली इस न्यू पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर लिखना है, आप अपने अनुसार कुछ भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पर एम एस टू लिखता हूँ, इसको अभी हम ऐसे ही रख देते हैं और फिर हम यहाँ पर जाते हैं लिनक्स टाइप के अंदर लिनक्स डाल देते हैं और फिर इसके अंदर वर्जन के अंदर अदर लिनक्स 64 बिट डाल देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, इसको ऐसे ही रख देते हैं और फिर इसको फिनिश करते हैं और इसको स्टार्ट करते हैं। अब हम तो गाइस यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स के अंदर आते हैं, डाउनलोड्स Metasploitable 2 थिंक मैंने ऑलरेडी install कर रखा है इसलिए ये थोड़ा गड़बड़ दिखा रहा है। इसको सबसे पहले मैं डिलीट कर देता हूँ, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ और फिर हम यहाँ पर न्यू पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर मैं लिखता हूँ Metasploitable, इस फोल्डर को मैं चेंज कर देता हूँ, टाइप को हम लिनक्स रख देते हैं, उधर लिनक्स 64 बिट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं use an existing virtual hard disk file, तो इस पर आपको क्लिक करना है। सो गाइज यहाँ से आपको सिंपली ऐड पर क्लिक करना है और फिर आपको अपने जो भी जहाँ पर आप उसको एक्सट्रैक्ट करके रखे हैं वहाँ पर जाकर आपको ये देख सकते हैं आप, मेरे पास जो आईएसओ इमेज है Metasploit का, उस पर आप यहाँ पर क्लिक करके और फिर इसको आप ओपन कर सकते हैं या फिर मान लो उसको आप ऐड कर सकते हैं और फिर यहाँ से आप चूज कर सकते हैं। सो गाइस Metasploitable को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर सिंपली न्यू पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको टाइप करना है Metasploitable 2 और फिर हम क्या करेंगे, अपने अनुसार आप कोई भी फोल्डर चूज कर सकते हैं। तो इसको मैं अपने एफ फोल्डर के अंदर रखने वाला हूँ और फिर यहाँ पर आप इसको लिनक्स चूज कर सकते हैं और इसकी वर्जन को हम अदर लिनक्स 64 बिट रखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट करते हैं, तो इसको आपको नॉर्मली रख देना है और फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं use an existing virtual hard disk file, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पर से चूज करके, तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी यहाँ पर ऐड कर रखा है बट आपके मशीन के अंदर ये नहीं दिखेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर ऐड पर क्लिक करना है और फिर आप जहाँ भी अपना जो डाउनलोड फोल्डर है, जहाँ पर आपने अपना Metasploitable आईएसओ इमेज को डाउनलोड कर रखा है, वहाँ पर जाकर उसको सिंपली चूज करके उसको ऐड कर देना है। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखा है इसलिए मुझे शो नहीं हो रहा था। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और चूज करता हूँ और उसके बाद मैं इसको नेक्स्ट करता हूँ और फिर इसको हम फिनिश कर देते हैं और फिर इसको हम स्टार्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो ये स्टार्ट होना स्टार्ट हो चुका है। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये install होना स्टार्ट हो चुका है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंस्टॉल होने के बाद आपको यहाँ पर Metasploitable लॉगिन और पासवर्ड मांगेगा। तो यहाँ पर आप जैसे कि ऊपर देख सकते हैं login with M S F admin slash M S F admin to get started. तो इसका जो यूजर नेम है वो भी एम एस एफ एडमिन है और जो पासवर्ड है वो भी एम एस एफ एडमिन है। तो यहाँ पर हम इसको सिंपली लॉगिन करते हैं एम एस एफ एडमिन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लॉगिन हो चुके हैं और इसको अब हम चेक कर लेते हैं कि ये काम कर रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ I F config, उसके बाद हम इसको इंटर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्रॉपर काम कर रहा है। यहाँ पर हमारा ये आईपी एड्रेस शो कर दिया है, IPv6 भी शो कर दिया है। सो गाइस ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने सीखा कि कैसे आप Metasploitable 2, Wireshark और Nmap को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर। सो गाइस ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने सीखा कि कैसे आप Metasploitable 2, Wireshark और Nmap को अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं और अपना hacking लैब बूस्ट कर सकते हैं। और आगे आने वाली वीडियोस के अंदर हम इन सभी टूल्स के ऊपर Playlist बनाने वाले हैं या फिर मान लो उनके ऊपर सीरीज बनाने वाले हैं जहां पर आपको बेसिक से एडवांस तक इन सभी टूल्स को यूज करना सिखाया जाएगा। So till then stay safe, stay secure, thank you.